Hello friends, स्वागत है आपका आपके चैनल Shrishti Kitchen में। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे इमली की फ्रूट की चटनी। तो इसके लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट चाहिए उसको देख लेते हैं। तो मैंने ड्राई फ्रूट लिया है, शक्कर, गुड़, सोंठ का पाउडर, जीरा भुना हुआ पाउडर, सौंफ जिसको मैंने रोस्ट करके पीस लिया था। इमली को मैंने गर्म पानी में भिगो के एक घंटे के लिए रख दिया था। अब इसको हम अच्छे से मैश कर लेंगे और अच्छे से मैश करने के बाद इसको हम छान लेंगे। तो अच्छे से मैंने मैश कर लिया है और छानने के लिए फ्रेंड्स मैंने चलनी लिया है। इससे बहुत आसानी से और बहुत जल्दी इसको हम छान लेंगे। स्पून की हेल्प से इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इमली को मैंने छान लिया है और इसमें दो चम्मच मैंने रिफाइंड डाल दिया है। अब इसमें पंचफोड़न का तड़का लगाएंगे। तड़का अच्छे से पक गया है। अब इसमें हम इमली का पेस्ट डालेंगे और इसको हम पका लेंगे। तो इसी पॉइंट पे हम गुड़ डाल देंगे जिससे अच्छे से गुड़ मेल्ट हो जाए और शक्कर, और इसके बाद हम शक्कर भी डाल देंगे। गैस का फ्लेम मैंने हाई पे ही रखा है। एक बार उबाल आ जाए तो गैस का फ्लेम स्लो कर देंगे और धीमी आंच में इसको पका लेंगे। तो इसके बाद फ्रेंड्स कुछ मसाले हम डालेंगे, जीरा और सौंफ जिसको मैंने रोस्ट करके पीस लिया था, और दो चम्मच यहाँ पे मैंने सोंठ का पाउडर लिया है। सबको मिक्स कर लेंगे और इसको भी अच्छे से पका लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगी सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचेगा। और जिन फ्रेंड्स ने सब्सक्राइब किया है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। फ्रेंड्स, जब भी आप imli ki chatni बनाएं तो जितनी क्वांटिटी इमली की रखें उतना ही इसमें शक्कर डालें, क्योंकि थोड़ा सा शक्कर हमें इसमें दोबारा डालना पड़ा है। तो बहुत अच्छे से imli ki chutney पक गई है। इसके बाद गैस को ऑफ़ करेंगे और एक बाउल में imli ki chutney को निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने एक बाउल में imli ki chutney निकाल ली है। अब इसमें हम फ्रूट डालेंगे। तो फ्रूट में फ्रेंड्स मैंने केला लिया है और अंगूर। तो केला को मैंने काट के पतली पतली स्लाइस बना ली है और अंगूर को ऐसे ही डालेंगे और डालने के बाद इसको मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, खाने में imli ki chutney बहुत ही अच्छी लगती है, तो आप इसको किसी के भी साथ खाएं, आपको बहुत पसंद आएगा।
तो बहुत ही टेस्टी हमारी imli ki chatni बनी हुई है। आप इसको ट्राई करें। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके बताएँ आपको imli ki chatni कैसी लगी।